लोकसबा चुनाफ 2019 से पहले कॉंग्रेस के केंद्र नेतरित्व को बड़ा जटका लगा है कॉंग्रेस के वरिष्ट नेता टॉम वड़कन गुरुबार को बीजेपी में शामिल हो गए वड़कन लंबे समय तक कॉंग्रेस के राश्ट्र प्रवक्ता भी रहे हैं राहुल गांधी के पार्टी अध्यक्ष बनने के बाद भी वेहून के करीबी माने जाते हैं बीजेपी में शामिल होने के बाद टॉम वड़कन ने कहा कॉंग्रेस में वंचवाद की राजनीती हावी है पुलवामा हमले के बाद कॉंग्रेस के रुक से मैं काफी दुखी हूँ कॉंग्रेस पुलवामा हमले पर राजनीती कर रही है मैं भारी मन से कॉंग्रिस को छोड़ रहा हूँ साथी T.M.C. नेता और जुन सिंग ने भी भारती अजनता पार्टी का हाथ थामा है बताते कि 2019 लोकसभा चुनाव शुरू ही होने वाले हैं और ऐसे में कॉंग्रिस के बड़े और दिगज नेताओं का पार्टी छोड़ कर भाजपा में जाना कॉंग्रिस के लिए एक बड़ा जुटका साबित हो सकता है जो पार्टी की जीत और हार पर भी असर करेगा देश और विदेश से जुड़ी ऐसी ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हैं हमारे साथ अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर करें और अगर आप ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चानल पंजाबकेसरी.com को सिब्सक्राइब करना ना भूले